मन में ख्याल आता है कि SIP हम कर रहे हैं, SIP का रिटर्न बढ़ जाए। आपके साथ शेयर करूंगा 11 टिप्स जिनसे आप अपने SIP का रिटर्न बढ़ा सकते हैं। कुछ आपको हो सकता है पता हो, कुछ आपके लिए बिल्कुल नहीं हो, कुछ पसंद आ सकती हैं, कुछ ना पसंद आ सकती हैं, लेकिन ये सारी की सारी हैं इंपॉर्टेंट। सो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा अंत तक, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि हर एक इंफॉर्मेशन आप तक समय से पहुंचे। ये सारे 11 पॉइंट्स हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक एक करके, एंड ट्रस्ट मी जो लास्ट वाला है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वही होगा आपके लिए। So select with track record. आप कोई भी स्कीम अगर चुने तो ट्रैक रिकॉर्ड के साथ चुने। अल्टीमेटली आप SIP किस में करते हैं? SIP करते हैं एक इक्विटी फंड के अंदर। अब इक्विटी फंड पे आपने SIP की, आपके पास में एक तमाम अलग-अलग इश्तेहार आते हैं, ऐड आते हैं कि आप 40% का रिटर्न वाली स्कीम चुन लीजिए, 15% की रिटर्न वाली स्कीम चुन लीजिए। चुने कैसे स्कीम? एक सिंपल सा तरीका है इसको चुनने का। प्रीवियस ईयर्स के ट्रैक रिकॉर्ड, आप 5 साल से नीचे का तो देखो ही नहीं, 5 इयर्स से नीचे का ट्रैक रिकॉर्ड देखने का कोई मतलब ही नहीं बनता, क्योंकि जो फंड आपको एक साल में 40 देगा, हो सकता है माइनस चालीस भी वही फंड दिखा दे। सो, जैसे जैसे आप 5 साल का पीरियड निकालेंगे, आपको दिखेगा वहां पे एक अच्छा हेल्दी कंपटीशन दिखेगा, वहां पे आपको इंटर स्कीम्स कंपटीशन दिखेगा, आप इवैल्यूएट कर पाएंगे। सो, जो भी स्कीम आपको पसंद आए आप उसमें कर लीजिए, बट ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा देखिएगा, अच्छे पीरियड पे ही चेक करिएगा। 1 साल, 2 साल, 3 साल देखने की ज़रूरत ही नहीं है, 5 साल कम से कम देख करके ही इन्वेस्ट करें। Hi, I am Viplav Majumdar, founder of Planyourworld.com। और प्लान योर वर्ल्ड बनाते वक्त हमने सिर्फ एक आइडिया के साथ plan your world training academy की शुरुआत की कि आपका एडवाइज़र दुनिया में कोई और हो ही नहीं सकता, क्योंकि किसी को भी आपकी लाइफ में ना तो इंटरेस्ट है, किसी को भी आपके पैसे बढ़वाने में इंटरेस्ट नहीं है, और आपके बच्चे कैसे पढ़ेंगे, आपका रिटायरमेंट अच्छा होगा या नहीं, इसमें आपको ही इंटरेस्ट है। हमारी लाइव सेशंस होते हैं, हमारे रिकॉर्डेड कोर्सेज हैं, आप जिसमें भी चाहें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लाइव सेशन जो है हमारा वो ट्यूसडे से थर्सडे सात बज के तीस मिनट से शुरू होता है, और रिकॉर्डेड सेशंस आप इमीडिएटली अभी तुरंत ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन पे लिंक है। हमारे कोर्सेज महज 299 से शुरू हो जाते हैं। सो, अगला पॉइंट देखते हैं हम लोग। आप कोई भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा और आपकी जो अप्रोच है इन्वेस्टमेंट्स को लेके उसको चेंज करने की भी ज़रूरत पड़ती है। सो अंत तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा। Invest good amount of SIP in total. हमें क्या लगता है, मन में आता है कि एक पैसा बहुत बड़ा पहले सेव कर लें। सो, इतने सालों से देख रहा हूँ लोग क्या कहते हैं, गवर्नमेंट के साथ पहले मैं पीएफ में सेव कर लूँ पैसा, फिर बोलेंगे पीपीएफ में कर लूँ, फिर कहेंगे एफडी में सेव कर लूँ। अरे बहुत सारा पैसा आपने सेव कर लिया, सेव करने के बाद लगता है कि चलो एक लाख से जुआ खेल लेते हैं, एक लाख रुपए लगा देते हैं mutual fund में। So it's not gambling, it's a way, it's a process of creating wealth. जब आप महंगाई से, इन्फ्लेशन से ज़्यादा रिटर्न बनाएंगे तभी तो, अगर इन्फ्लेशन सेवन परसेंट है तो टैक्स देने के बाद आपका रिटर्न ज़्यादा होना चाहिए। अब आप ये सोचो, आपका बाकी इन्वेस्टमेंट जो है वो तो नेगेटिव है, we are bothered every time, we are bothered. अरे यार mutual fund में कितना रुपया लगा है, mutual fund के अंदर पैसा लगा है, रोज वैल्यूएशन चेक कर लो। भाई साहब mutual fund में कुल मिला के आप लगाते हो दस रुपए और आपका बाकी एसेट में लगा होता है नब्बे रुपए। ये नब्बे नेगेटिव जा रहा है, इस पे ध्यान नहीं होता दुनिया का, दुनिया का ध्यान इस पे होता है। आप इस पे कितना भी कमा लो, इस पे जब नहीं कमाओगे तो ये नीचे ही ले जाएगा और वेल्थ नहीं बनेगी। इसीलिए मिडिल क्लास सेविंग कितनी भी कर ले, लेकिन सेफ्टी का जो झुंझुना हम लोगों को समझा दिया गया ना, इस सेफ्टी के जो पॉइंट समझा दिए गए हैं, इसके चलते हमें नुकसान होता है। So whatever S I P you are going to do, उसको बड़े अमाउंट की SIP रखिए ताकि आपके पास जो भी वेल्थ बने वो सम्मानजनक वेल्थ बने। अगले पॉइंट पे चलते हैं, increase SIP amount on yearly basis. आपकी तनख्वाह हर साल बढ़ती है, आपकी सैलरी बढ़ गई, आपका शॉप से इनकम बढ़ गई, आपने आईटीआर में इनकम बढ़ाया, जो भी किया आपने फैमिली में। बट मान लीजिए आपने दस हजार की SIP की है, अगले साल ग्यारह की करो आप, हो सके पंद्रह की करो आप। So every time if you increase the capital तो आपकी वेल्थ ज़्यादा जल्दी बनेगी। सो ये कसम ज़रूर खानी चाहिए कि आपकी जैसे जैसे आपकी सेविंग्स बढ़े, जैसे जैसे इनकम बढ़े, उस तरह से आप अपनी SIP को भी बढ़ाते चले जाइए। सो इस बात को ज़रूर ध्यान में रखिए और इससे बहुत बड़ा फर्क आ जाता है आपके जीवन में। Then invest when market goes down, top up करिए। आपको दिखा शेयर बाजार यूं चल रही है, अचानक एक दिन आपके पास खबर आई मार्केट नीचे है, तो ये तो खैर पता नहीं चलेगा, लेकिन यहां पे तो पता चला ना मार्केट गिर गई है, आपके पास खबर आ गई, आपने टीवी देख लिया, शेयर बाजार लहूलुहान, that is that moment to invest. कितना? सो, आप टॉप अप छोटे अमाउंट का कर लो, पंद्रह हजार की SIP चल रही है, दो हजार रुपए डाल दो, एक हजार रुपए डाल दो। So this top up makes difference. आप टॉप अप कर सकते हो कभी भी, जब भी आपको लगे कि बाजार में कुछ नीचे आ रहा है आप खरीद लीजिए, because we need to buy at lower price. So that is the opportunity. क्यों? पहली चीज, जो SIP होगी हमारी वो कम से कम पाँच, दस, पंद्रह साल, बीस साल के लिए या पूरी लाइफ के लिए होगी। सो आपके पास जो SIP है उसका अमाउंट ज़्यादा समय के लिए अगर रहेगा तो आपको फ़ायदा होगा, कम प्राइस पे आपने यूनिट्स खरीदी हैं तो आपको फ़ायदा होगा। सो टॉप अप हमको करना चाहिए। Then check value quarterly. आप सोचो कि आपने पैसा लगाया, अब धड़कन बढ़ी हुई है, मैंने तो शेयर बाजार में पैसा लगा रखा है, मैंने mutual fund में पैसा लगा रखा है, मेरे पैसे का क्या होगा, मैं आज की वैल्यू तो देख लूं, कल की वैल्यू फलाना थी, आज ऐप उठाया आज की वैल्यू देख लूं। सोचिए, इन्फोसिस का एक ऑफिस बॉय दस हजार रुपए इन्वेस्ट करता है, एक करोड़ प्लस लेता है। अगर डेली उसने देखा होता आप रुकते? अगर आपको बता दिया जाए कि एक लाख रुपए लगाए हैं उसके दस लाख हो गए हैं, आप रुकते? उसी दिन निकाल लेते। पैसे उन्होंने बनाए हैं जिन्होंने देखा, देखा ही नहीं या देखना छोड़ दिया। क्वार्टरली चेक करिए, हाफ ईयरली चेक करिए, रोज देखने का कोई मतलब ही नहीं है। जितना ज़्यादा डेली बेसिस पे देखेंगे उतना नुकसान का चांस होगा, ये याद रखिएगा। सो, हम अपने लोगों से यही बोलते हैं, आप उसको डेली वैल्यूएशन देखने की ज़रूरत ही नहीं है। सो क्वार्टरली चेक करिए, it is sufficient, it is a long term product. आप ज़मीन खरीदते हो, रोज भाव पूछने जाते हो आप? आपने ज़मीन खरीदी थी, कब गए थे लास्ट टाइम देखने आप? सिमिलरली इनको भी उसी तरीके से ट्रीट करिए। Invest in direct plans of mutual funds. आप अगर SIP चला रहे हो और आपके प्लान के नाम में रेगुलर लिखा है, मान लीजिए कोई भी ब्लू चिप फंड आपने लिया, ब्लू चिप, उसके आगे नाम में रेगुलर लिखा है, दैट मीन्स आप अपने पूरे फंड वैल्यू का, आपने SIP एक बार किया, आपने कंट्रीब्यूशन एक बार दिया, बट पूरी वैल्यू पे आप लगातार कमीशन देते रहेंगे जब तक ये इन्वेस्टमेंट रहेगा। सो इट इज ईयरली लगभग एक से डेढ़ परसेंट का रिट-, आप रिटर्न कम कर रहे हैं। अगर आप इसको डायरेक्ट में स्विच कर लेंगे पढ़ करके, क्योंकि डायरेक्ट में जाने पे अब टैक्स लगेगा आपको, दूसरा आपको खुद भी स्टडी करना पड़ेगा बिकॉज बिना स्टडी किए नहीं संभव है। लेकिन मैच्योरिटी पे अगर आपने 20-30 साल का इन्वेस्टमेंट रखा है तो मैच्योरिटी पे लगभग 30% का फर्क आ जाता है। 30% का फर्क मतलब 70 लाख मिलने की जगह 1 करोड़ रुपया। क्या ये 30 लाख रुपए फर्क डालता है आपकी फैमिली में? क्या लगता है 30 लाख रुपए की चेक आप इनको डायरेक्टली दोगे जिनके जरिए आप इसको कर रहे हैं? शायद नहीं देंगे। सो, इसलिए अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, अपना पैसा खुद मैनेज करना शुरू कर दीजिए, आपको पढ़ना ही पड़ेगा। No one is interested in you, इस बात को ध्यान रखिएगा। Book 1 lakh tax free gain yearly, आपको 1 लाख रुपए ईयरली टैक्स फ्री लेने का एक ऑप्शन आपके पास में है पर पैन in family. जितने लोगों के इन्वेस्टमेंट उनके हिसाब से एक लाख रुपए ईयरली टैक्सेशन आप बचा सकते हैं। सो ईयरली टैक्स फ्री एक लाख का मतलब हो गया लगभग आप ईयरली दस हज़ार रुपए का टैक्स बचा सकते हैं। सो बीस साल पच्चीस साल का इन्वेस्टमेंट है अगर, तो आपके पास दो ऑप्शन है, हर साल दस हज़ार का टैक्स बचाते चलिए या फिर आपको बाद में जाके उस साल में टैक्स देना पड़ेगा। सो चॉइस इज योर्स। अगर आप इसको कर सकते हैं तो करना चाहिए, क्योंकि कोई एडवाइजर तो इस काम को जल्दी करते नहीं है। सो ये आप ही को करना चाहिए। Then take proper knowledge of financial planning and investments. आप डिसाइड कैसे करते हो कि आपकी SIP का अमाउंट क्या होगा, पीएफ का अमाउंट क्या होगा, कैसे डिसाइड किया है आपने? कोई रीजन है, कोई इसके पीछे कोई लॉजिक था, या हमें लगा और हमने कर दिया? फ्रेंड्स, आप जब इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, मान लेते हैं आपकी एज 40 है और 40 से 60 तक में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, क्या हम जीवन ऐसे चलाएंगे कि इन्वेस्टमेंट किया 60 पे जो फंड होगा उससे देखेंगे आगे क्या करना है जीवन में, या अगर जीतना है तो जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से चलें? भाई अल्टीमेटली जो मैच्योरिटी आएगी, रिडेम्पशन पे जो अमाउंट आएगा, बच्चे के कॉलेज की फीस तो उसी से लिखेंगे ना चेक। सो चेक लिखने के लिए अकाउंट में उतने पैसे चाहिए रिटायर होने के लिए। भाई 60 की उम्र में रिटायरमेंट तो तय है, पैसा हो या ना हो कोई कंपनी पूछती है क्या कि आपके पास पैसा है प्रॉपर जो आपको मैं रिटायर कर देता हूं? नहीं, आप 60 के हो गए, रिटायरमेंट हो गया। So point is, before retirement can we create income? आप लाइव सेशन में इसके जवाब आप देख सकते हैं, बट आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि normally who does this for you? क्या आपसे बैंकर इस बारे में बात करता है? क्या आपसे एडवाइजर इस बारे में बात करता है? आप ही को जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी and complete financial planning process सीखने की जरूरत है अगर आप फाइनेंशियली फ्री होना चाहते हैं। सो, हमें कई बार लगता है कि हमारे सर्कल में जो लोग हैं उनसे पूछ लें, आपके सर्कल में कौन है जो फाइनेंशियली फ्री हुआ है इन्वेस्टमेंट के जरिए? बहुत रेयर चांस है, और जो हुए होंगे वो बताएंगे नहीं। और एडवाइज़र इंडिया में महज 5% अच्छे एडवाइज़र होंगे, वो आप तक आने वाले नहीं हैं। So you have to become your own financial planner, that is confirm. Don't invest lump sum when everyone is investing. जब आपको सुनाई दे कि हर आदमी कह रहा है मुझे एफडी तोड़ के इन्वेस्टमेंट करना है, that is not the time to enter in market. ये याद रखिएगा, that is not the time to enter market. आपके पास जब हर आदमी ग्रीड पे इन्वेस्ट कर रहा है, उस वक्त सजग रहने की ज़रूरत है, उस वक्त फाइनेंशियल प्लानिंग मॉडल से हमारे गोल्स के एंगल से रिव्यू करने की ज़रूरत है। That is the time to review. जब हर जगह आ रहा है कि इतना इतना रिटर्न बन गया और हर आदमी निवेश करने के लिए तैयार है, उस टाइम पे सारे अलर्ट मोड पे होने चाहिए लोग। Don't redeem if market falls.
जब खबर आए कि बाजार लहूलुहान हो गया, शेयर मार्केट में डूब गए हजारों करोड़ एक दिन में, घबराइए नहीं। आपके पास ज़मीन होती है तो आप वेट करते हैं, आप कहते हैं अभी अच्छा भाव नहीं मिल रहा, मैं रुक लेता हूं। तो ये भी तो वैसा एसेट है, खाली निकालने की सुविधा आपके पास है तो क्या निकाल दें? आपसे मैं कहता हूं आपकी ज़मीन है, निकालने की सुविधा यह है, पड़ोसी तो बैठा ही है सस्ते पे खरीदने के लिए। आप कहोगे नहीं नहीं मैं वेट कर लेता हूं, तो इसमें क्यों? सो, अगर आपने प्रॉपर फाइनेंशियल प्लानिंग की हुई है, आपको पता है आपका कौन सा पैसा किस चीज़ का है, इमरजेंसी फंड का पैसा रखा है मेरे पास, बच्चों के एजुकेशन का पैसा रखा है, इसके अंदर में जो पैसा बच्चों के एजुकेशन का अगर पाँच साल बाद का है, तो आज हमें क्या आग लगी हुई है, आज क्यों पैसा निकालना है हमको? सो, ये सारे जवाब आपको फाइनेंशियल प्लानिंग से ही आएंगे। बट एक इमोशंस भी तो हैं, टीवी देखा देखा लहूलुहान शेयर बाजार, मत रिडीम करिए, आपका पैसा लॉन्ग टर्म का है, पड़े रहने दीजिए। Invest as per your financial plan. आपका जो फाइनेंशियल प्लान हो उसके अकॉर्डिंग बच्चों के लिए और आपकी जीवन में जितने भी गोल्स हैं, आपके गोल्स की अगर मैं बात करूं तो इसमें किड्स को ले लीजिए, इनकी हायर एजुकेशन है, इनकी सेटलमेंट है, मैरिज है, आपका रिटायरमेंट है, इन सभी चीजों के लिए आपका आज बजट क्या है, ये कितना पैसा लगने वाला है। As a father how much budget have you decided? आपका बजट कुछ तो आपने सोचा है, आपने सोचा है दस लाख रुपया लगेगा। अब मान लीजिए आपने टेन लैक्स रुपीज यहां लिखे और टेन लैक्स के आगे यह है पांच साल के बाद, तो दस परसेंट का इन्फ्लेशन लगेगा। अगर दस परसेंट का इन्फ्लेशन लूं तो ये इसमें कितना रुपया लगेगा? सो, आपको आज के हिसाब से पैसे देने हैं या उस वक्त के हिसाब से? सो प्रॉपर फाइनेंशियल प्लान चाहिए आपको। रिटायरमेंट पे आज आपका खर्चा पचास हजार रुपये महीना है। सो, अगर आपका रिटायरमेंट दस साल के बाद है तो आपको कम से कम एक लाख रुपया महीना चाहिए उस साल के लिए। इकसठ पे अगेन सात परसेंट का इन्फ्लेशन जोड़ लीजिए। सो ये इनकम आपको किससे आएगी? सो आप सेविंग करते हो, बट सेविंग करके हमने क्या किया, हमने तो एक कैजुअल वे में इन्वेस्ट कर दिया। आपके पास ऑप्शन है, आपने सिंपली उठाया पैरासीटामोल खा लिया, आपने कहा ठीक है मैंने दवा बुखार की दवाई खा ली, हेल्थ कैसे सही रहेगी?
सो सिमिलरली आपकी फाइनेंशियल हेल्थ कैसे सही रहेगी? So what are the goals? आपको जो चाहिए जीवन में वो पहले एक बार डिफाइन कर लीजिए। ये पढ़ाई के माध्यम से ही हो पाएगा, दूसरा कोई उपाय नहीं है। सो, आपके पास ऑप्शन क्या है? पढ़िए, एक्सपेरिमेंट कर लीजिए, या आप एग्जैक्टली जो मॉड्यूल्स हैं उनको पढ़ लीजिए जहां पे एक्सपीरियंस के साथ में आप पढ़ाई करते हैं। सो लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपकी स्टडी ज़रूरी है, आप चाहे लाइव सेशन से देखें या फिर आप रिकॉर्डेड सेशन से। So start learning now.